जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल CricInformer में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GT vs RCB के बीच जो मुकाबला होने वाला है आईपीएल का उसकी। तो आइए देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, कौन कौन से प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक्स होंगे, पिच कैसी होगी, उस पर कौन से प्लेयर्स चलेंगे, प्लेयर का स्टैट्स क्या है, एनालिसिस क्या कहता है, कौन किसके अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, मतलब मैच से जुड़ी वो सारी डिटेल देखेंगे जिससे आप एक अच्छी Dream11 team बना सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, लेकिन उससे पहले क्या करना है, वीडियो को कर देना है जल्दी से लाइक और शेयर। आप लोग का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर दीजिएगा जिससे आप लोग को टाइमली नोटिफिकेशंस मिलता रहे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि आपको हमारा फाइनल अपडेट, जो भी फाइनल टीम होगी, कुछ important GL rotation, most important final pitch report, वो सब मिलेगा कहां, हमारे टेलीग्राम चैनल पर। इसलिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जाकर जल्दी से जुड़ जाना है। उसके लिए करना क्या है, जो सबसे बेस्ट मेथड है वो ये है कि नीचे जो पिंड कॉमेंट है यानी फर्स्ट कॉमेंट, उस पर टेलीग्राम का लिंक दिखाई देगा, उसे क्लिक कीजिए और वहां पर जाके डायरेक्ट जुड़ जाइए, ठीक है। नहीं तो आपको क्या करना है, टेलीग्राम ऐप पे जाना है। ये टेलीग्राम ऐप है, ऊपर जाके या तो सर्च कीजिए at the rate CricInformer या किसी दोस्त साथी यार को मैसेज कर दीजिए, क्या at the rate CricInformer। ये मैसेज जैसे ही भेजेंगे क्लिकेबल होगा, क्लिक करेंगे डायरेक्ट टेलीग्राम चैनल पहुंच जाएंगे, ज्वाइन का बटन होगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। नहीं तो डिस्क्रिप्शन के थ्रू भी ज्वाइन कर सकते हैं। अब डिस्क्रिप्शन कहाँ दिखाई देगा, ये जो वीडियो देख रहे हैं ना उसके नीचे टाइटल होगा, व्यूज होगा, व्यूज के जस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन, फर्स्ट लाइन में लिंक, क्लिक कीजिएगा, डायरेक्ट वहां से आप ज्वाइन हो जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लेकिन पांच सौ रुपए का फ्री कॉमेंट गिव आपको मैच से जुड़ा, फैंटेसी से जुड़ा कुछ भी कमेंट करना है, जिसका कमेंट सबसे ज्यादा लाइक किया जाएगा वो पांच सौ रुपए लेके जाएगा। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, वीडियो को लाइक और शेयर करना है। आगे बढ़ते हैं, Pitch Report की बात करते हैं। तो मैच होने वाला है नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में, और ये विकेट ऐसे अगर आप देखेंगे हिस्टोरिकल नेचर ना, तो ये पाटा ट्रैक रहा है, जम के रन बनते हैं। लास्ट सीजन दो दो सौ रन सेफ नहीं थे यहाँ पे, लेकिन इस सीजन पता नहीं कैसा पिचेज बना रहे हैं, दो तीन बार थोड़ा सा टू पेस ट्रैक रहा है, बल्लेबाज फिर भी एडवांटेज में है, लेकिन 160 से 180 के आसपास ही स्कोरिंग हो रहा है। और पिछले मैच में तो शुरुआती ओवर्स में बॉल थोड़ा फंस रही थी, मूवमेंट भी हो रहा था, थोड़ा टर्न भी था, मतलब टू पेस टाइप का पिछला मैच एकदम टू पेस था। लेकिन उसके पीछे दो मैचेज ऐसे थे जिसमें 160 से 170 के आसपास स्कोरिंग हुआ था, वहां पे थोड़ा बहुत टर्न, थोड़ा बहुत मूवमेंट और बल्लेबाज लेकिन थोड़ा ज्यादा डोमिनेट थे। और एक मैच जो इनका आइडियल नेचर होता है एकदम हाईली बैटिंग फ्रेंडली वैसा रहा है, ठीक है। और वैसे अगर हम देखें हिस्टोरिकल डेटा तो बल्लेबाज ज्यादा डोमिनेट करते हैं, लेकिन आपको टू पेस पिचेज के लिए भी तैयार रहना होगा। तो दोनों के हिसाब से एनालिसिस होगा, उस हिसाब से अपने टीम में चेंजेस लास्ट मिनट में कर लीजिएगा। लास्ट के आठ आईपीएल मैचेस देखें तो ये पीछे के लास्ट साल के ये लास्ट के चार मैचेस देखिए, लग ही नहीं रहा है वही वाला ट्रैक यूज हो रहा है, दो दो सौ दो दो सौ बन रहा है, चेंज भी हो रहा है। और फिर इस सीजन का मैच जीटी ने एक सौ अड़सठ किया, एमआई एक सौ बासठ, थोड़ा सा बॉल फंस रहा था लेकिन बल्लेबाज ज्यादा डोमिनेट कर रहे थे, पेस को तेरह, स्पिन को दो विकेट मिला था। फिर एसआरएच ने एक सौ बासठ किया, जीटी एक सौ अड़सठ बना के जीता, पेस को छह, स्पिन को चार। इसमें भी थोड़ा सा बॉल फंसा था लेकिन बल्लेबाज डोमिनेट किए थे, ठीक है। ये वाला यहाँ का हाईली बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक जैसे होता है, एक सौ निन्यानवे जीटी पंजाब चेज कर गया। और फिर पिछला मैच एकदम टू पेस ट्रैक था, शुरुआती ओवर्स में इवन मूवमेंट भी मिल रहा था, बॉल फंस रही थी और फिर जीटी नवासी कर पाई, डीसी बानवे पे चार। लेकिन बाद में शुभमन गिल ने बोला ये उतनी भी स्लो ट्रैक नहीं थी जितना दिखाई दे रहा था, लेकिन टू पेस था और अगर यही ट्रैक यूज होता है ना तो ये स्लो एंड लो होने के चांसेज है, लेकिन बाकी सारे ट्रैक तो बल्लेबाजों को थोड़ा ज्यादा एडवांटेज दे रहे थे, ये ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा आपके फायदे की बात कर लेते हैं। पचास हजार रुपए का फ्री गिववे हर मैच में चलता है माई मास्टर इलेवन ऐप पे। और उसके अलावा फैंटेसी में इस समय देखिए प्रॉफिट में रहने के लिए आपको एक ऐसे ऐप की जरूरत है जहां पे ढेर सारे ऑफर्स हों, जिससे आपका कुछ लॉस भी हो, क्योंकि टीडीएस भी है, जीएसटी भी है, तो वो रिकवर हो, तो वो काम करता है मास्टर इलेवन। क्यों? जीएसटी देता लेता नहीं है, रह रह के टीडीएस के भी एग्जम्पशन के ऑफर आते रहते हैं और उसके अलावा लगातार फ्री डिपॉजिट ऑफर आते रहते हैं, जैसे कि अभी एक डिपॉजिट ऑफर चल रहा है वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, और केवल ये संडे को उपयोग होगा, इसलिए जो संडे को डिपॉजिट करना चाहें वो करें, ये ध्यान दीजिएगा। और उसके अलावा दो करोड़ का इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड, हर टूर्नामेंट से पहले एक बड़ा लीडर बोर्ड, और उसके अलावा ये मेगा ग्रैंड लीग वाला लीडर बोर्ड, पच्चीस पच्चीस टीमें बनाई है, जो आपकी बेस्ट टीम है उसका पॉइंट एड ऑन होता जाएगा, और लास्ट में अगर आप सबसे अच्छा पॉइंट बना के जाते हैं तो ये टोयोटा फॉर्च्यूनर आपकी हो सकती है, ठीक है। तो इंतजार कुछ नहीं करना है, सीधे साइन अप कर लीजिए, नीचे पिन कमेंट में लिंक है, और ये जो डिपॉजिट ऑफर है उसका जरूर फायदा उठाइएगा, ठीक है। हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें, जीटी ने दो जीता है, आरसीबी ने एक जीता हुआ है, और ओवरऑल देखिए दोनों ही टीमें एक ही थाली के चट्टे बट्टे इस समय दिखाई दे रहे हैं, दोनों का कुछ खास हाल दिखाई नहीं दे रहा है। ऑन द पेपर अगर हम देखें तो भाई एक टीम का बॉलिंग थोड़ा ज्यादा मजबूत है, एक टीम का बैटिंग थोड़ा ज्यादा मजबूत है, तो एक अच्छा मुकाबला देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो हम उम्मीद करेंगे ठीक ठाक मुकाबले की। फेवरेट्स हम किसी को नहीं बता सकते फिलहाल। जीटी टीम के प्रीव्यू की बात करें तो गुजरात टीम का परफॉर्मेंस कैसा रहा है, ठीक ही ठाक रहा है, बहुत अच्छा भी नहीं बहुत खराब भी नहीं। पांच मैचेज हारे हैं, चार जीते हैं और करंटली सेवेंथ रैंक पे है। टीम में चेंजेज की बात करें तो मुझे नहीं लगता कुछ खास चेंज करने वाले हैं, सेम playing11 के साथ जाना चाहिए। गिल साहा ओपन, साई सुदर्शन, मिलर, उमर जाई, राहुल तेवतिया, उसके अलावा शाहरुख खान है, राशिद, साई किशोर, संदीप वारियर, नूर अहमद और मोहित शर्मा। प्रोबेबल ट्वेल्व। डेथ की बात करें तो मोहित कंफर्म है, दूसरा राशिद के ज्यादा चांसेज है, क्यों है वो भी मैं बता देता हूं। सामने आएंगे डीके डेथ में, ठीक है, और डीके स्ट्रगल करते हैं राशिद के अगेंस्ट, और ये राशिद से एक दो मैचेज में डेथ करवा चुके हैं, तो सिंपल सी बात है, डीके के लिए राशिद को रखिए बचा के और दो ओवर बचा के रखिए, नहीं तो डीके फिर मैच इधर का उधर कर देंगे जिस हिसाब से फॉर्म में चल रहे हैं। तो राशिद खान मोस्ट प्रॉब्ली डीके के लिए आएंगे डेथ में, ठीक है, मैं ये उम्मीद कर रहा हूं। बाकी मोस्ट ऑफ द ओवर की बात करें तो छह बॉलर यूज होते हैं, जिसमें संदीप वारियर और ओमर जाई और आर साई किशोर, इनका ओवर्स फिक्स नहीं है। बाकी राशिद, नूर, मोहित मोस्टली चार करेंगे, बारह ओवर इधर से हो गए, और संदीप, साई किशोर और उमर जाई मिलके आठ करेंगे, जिसमें तीन तीन दो हो सकता है। अगर टू पेस हुआ तो इवन साई किशोर के ओवर बढ़ जाएंगे, तो ये ध्यान देना है, मतलब इन तीनों का फिक्स नहीं है। संदीप वारियर को मोस्टली ये पावर प्ले में यूज कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे चलेंगे प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आते हैं शुभमन गिल, बहुत ही शानदार बल्लेबाज, अच्छे फॉर्म में भी दिखाई दे रहे हैं और बढ़िया बल्लेबाजी करते हैं। इस ट्रैक के राजा माने जाते हैं, हालांकि इस सीजन थोड़ा सा यहाँ पे फॉर्म गड़बड़ रहा है और उसका रीजन ये है कि रह रह के जब थोड़ा सा टू पेस ट्रैक हुआ है ना, टू पेस ट्रैक पे ये उतने अच्छे बल्लेबाज नहीं माने जाते, थोड़ा स्ट्रगल किया है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर बल्लेबाजों को मुफीद ट्रैक है तो ये कैप्टनसी के अच्छे ऑप्शन होंगे। हाँ, अगर एकदम टू पेस्ट वाला ट्रैक हो गया पिछले मैच वाला, तब तो बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे, और जब मतलब बल्लेबाजों को थोड़ा भी एक्स्ट्रा एडवांटेज है तो ये अच्छा करते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। मतलब कैप्टनसी के ठीक ठाक ऑप्शन हो जाते हैं। हेड टू हेड वेन्यू दोनों ही लाजवाब है। फिर आते हैं रिद्धिमान साहा, वैसे तो नहीं लेना चाहिए आपको, ये कभी कभार ही चलते हैं। पिछले मैच में जैसे उनतालीस किया था, लेकिन उसमें अगर आपने देखा होगा ना तो पावर प्ले में पता नहीं कितने मिस हिट्स थे, लेकिन वो तीस गज पार हो जा रहा था, रन इन्होंने बना दिया। ज्यादा चलते नहीं है, लेकिन जो प्रॉब्लम ये है ना, डीके को टीम एकदम लास्ट के दो तीन ओवर में भेज रही है यार, और ऊपर से उनका राशिद खान के अगेंस्ट स्ट्रगल है और राशिद खान को टीम बचा के रखेगी, ठीक है। तो इसलिए सेफ्टी के लिए आप साहा को ले सकते हैं, कम से कम इनके पास पूरा टाइम होगा, गलती से अगर टिक गए पांच ओवर तो रन ये बना सकते हैं। टैलेंट वाइज डीके ज्यादा सेफ है, लेकिन एक राशिद का मैचअप, दूसरा उनका बैटिंग पोजीशन, उसके कारण थोड़ा सा डीके एवरेज ऑप्शन हो जाते हैं, ठीक है। इसीलिए आप इनको प्रीफर कर सकते हैं। हालांकि बहुत ज्यादा पॉइंट ये भी नहीं देंगे, तो उन दोनों में थोड़ा सा लक वाला फैक्टर रहेगा, क्योंकि ये ज्यादा चलते नहीं है, डीके फॉर्म में है, लेकिन एक राशिद वाला स्ट्रगल है, तो सेफ्टी के लिए मैं शायद इनको कवर करूंगा, लेकिन दोनों ही ठीक ठाक ऑप्शन है, दोनों में से किसी एक को लिया जा सकता है। साई सुदर्शन लाजवाब बल्लेबाज, टेक्निकल बल्लेबाज, स्ट्राइक रेट इशू रहता है, लेकिन उससे हमें मतलब नहीं है, ये रन बनाते हैं कंसिस्टेंटली, मस्ट have pick, आराम से कवर कीजिए। Head to head venue, sorry head to head उतना अच्छा नहीं है, लेकिन वेन्यू पर लगातार अच्छा रिकॉर्ड रहा है। फिर आते हैं डेविड मिलर, बहुत ही तगड़े हिटर, इंपैक्ट वाले बल्लेबाज, और सबसे बड़ी बात बैटिंग ट्रैक के बहुत ही अच्छे प्लेयर। अगर ये बैटिंग ट्रैक होता है तो मस्ट have pick होंगे मिलर। पिछले मैच में हमें एक तरफा जिता दिया था अपने अटैकिंग इनिंग से, बहुत ही तगड़े हिटर हैं और इंपैक्ट वाले बल्लेबाज हैं। नंबर चार पे इनको बैटिंग करने आना चाहिए। हाँ, अगर पिछले मैच वाला ट्रैक यूज होता है, अगर आता है कि वैसे ही टू पेस्ड है, तो टू पेस्ट ट्रैक पे ये जल्दी नहीं चलते हैं, उस केस में उतने अच्छे पिक नहीं होंगे। बाकी कोई भी ट्रैक हो, बल्लेबाजों का एडवांटेज है तो ये अच्छे ऑप्शन होंगे, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। अजमतुल्ला उमरजाई, वैसे तो मैं आपको बोलता हूं भाई ड्यूअल रोल है इनका, इसलिए ठीक ठाक ऑप्शन होंगे, लेकिन यहां पे सामने होंगे डुप्लेसिस और विराट कोहली, और मोस्ट ऑफ द ओवर ये उसी समय करेंगे, ठीक है। तो वहां पे हो सकता है इनको शुरुआत में उतना विकेट ना मिले और बैटिंग इनका कुछ खास उतना इस सीजन रहा नहीं है। वो तो फर्स्ट मैच में पता नहीं कैसे मूवमेंट मिल गया, दो विकेट उधर लेके गए, सत्रह रन भी बना दिया, नहीं तो उस हिसाब से कुछ खास परफॉर्मेंस इनका नहीं रहा है। तो थोड़ा सा मतलब रिस्क लिया जा सकता है ड्रॉप करने का, उसका रीजन वही है, एक तो कोहली डुप्लेसिस होंगे जो शुरुआत के छह ओवर में जल्दी अपना विकेट फेंकते नहीं अगर ज्यादा मूवमेंट ना हो तो, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा, और उसके ज्यादा चांसेस यहाँ मूवमेंट ज्यादा ना मिले, ठीक, तो इसीलिए ये थोड़ा सा एवरेज ऑप्शन होंगे, डिसेंट टाइप के ऑप्शन, ज्यादा अच्छे भी नहीं होंगे, ज्यादा खराब भी नहीं होंगे। गलती से एक आध विकेट मिल गया तो ये बीस पच्चीस रन बना सकते हैं, तो ठीक ठाक पॉइंट दे देंगे, और अगर विकेट नहीं मिला जिसके ज्यादा चांसेज हैं तो फिर बहुत ज्यादा पॉइंट नहीं देंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं तो आप ड्रॉप कर सकते हैं, बस यही है कि डुअल रोल है और कभी-कभी और फेज में भी बॉलिंग करने आ जाते हैं, गलती से एक आध विकेट मिल गया तो पॉइंट दे जाएंगे, ठीक है। वेन्यू पे परफॉर्मेंस ठीक ही ठाक है, खासकर बॉलिंग से, लेकिन बहुत अच्छे ऑप्शन नहीं होंगे, डिसेंट टाइप के ऑप्शन रहेंगे।
जो भी रिस्क लेना चाहते हैं छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। आ, फिर आते हैं, हाँ एक और बात उनके बारे में बता दूं, अगर आता है शुरुआती ओवर्स में थोड़ा मूवमेंट होगा तो ये दोनों साइड मूवमेंट करा लेते हैं, वहां पे हो सकता है एक आध विकेट मिल जाए, तो मूवमेंट वाले केस में ये थोड़ा ज्यादा अच्छे पिक हो जाएंगे। फिर आते हैं राहुल तेवतिया, बल्लेबाज शानदार हैं, इस टीम के अगेंस्ट चलते भी हैं यार, लेकिन लास्ट में पच्चीस तीस पे ही नाबाद मोस्टली रहते हैं, इसलिए बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। फिर आते हैं शाहरुख खान, तगड़े हिटर, लेकिन हमारे लिए उतने अच्छे पिक नहीं, आराम से छोड़ सकते हैं, कभी कभार ही चलते हैं। राशिद खान बहुत ही शानदार गेंदबाज, विकेट टेकर, इस सीजन थोड़ा सा फॉर्म गड़बड़ रहा है, लेकिन एक आध विकेट तो मोस्टली निकाली के जाते हैं, सेकंड बॉलिंग में और भी ज्यादा विकेट मिल जाता है, प्लस बैटिंग से बैकअप भी देंगे। मस्ट हैव पिक, कैप्टन तब करिएगा या तो सेकंड बॉलिंग है या फिर टू पेस्ट वाला ट्रैक है जब पिछले मैच में यूज हुआ था तब कैप्टन किया जा सकता है। टू हेड अच्छा है बॉलिंग से, तेरह मुकाबलों में पंद्रह विकेट, उधर के जितने भी मेन बल्लेबाज हैं सब स्ट्रगल करते हैं, बस इनको सम्मान दे देंगे वो लोग। वेन्यू पे भी अच्छा रिकॉर्ड है। फिर आते हैं आर साई किशोर, ये बहुत अच्छे पिक नहीं होते, उतने विकेट टेकर भी नहीं है, और मैं आपको पहले ही बोल चुका इनके ओवर्स कटते हैं, और ये मैंने तब भी बोला था जब इन्होंने चार विकेट लिया था, उसके बाद भी मैंने बोला था कि ओवर इनके कटते हैं, और ये ध्यान दिया कीजिए, उतने विकेट टेकर नहीं है, विकेट इनको ज्यादा तभी मिलेगा जब टू पेस ट्रैक होगा, जैसे इस वाले मैच में था, नहीं तो बहुत ज्यादा विकेट इनको नहीं मिलता है, आराम से छोड़ सकते हैं। फिर आते हैं संदीप वारियर, अपने मूवमेंट के लिए, यॉर्कर्स के लिए जाने जाते हैं। मैं काफी सरप्राइज था कि पिछले मैच में इनको डेथ में नहीं यूज किया गया, जबकि इन्होंने अच्छी गेंदबाजी किया था और ऊपर से एकदम बैटिंग ट्रैक था, तो वहां पे इनको यूज किया जा सकता था डेथ में साई किशोर के जगह, लेकिन इन्होंने नहीं यूज किया और उसी कारण अल्टीमेटली हारे भी। पिछले मैच में रंग भी दिखाई दिखाई दे रहे थे, लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत अच्छे पिक ये होते नहीं है, ये उतने विकेट टेकर इस लेवल पे नहीं है। टैलेंटेड है नो डाउट, यॉर्कर्स इनके पास अच्छे हैं, मूव भी कराते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा मूवमेंट यहाँ मिलता नहीं है, तो बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। प्लस सामने जब ये ज्यादा ओवर्स करेंगे ना तो विराट कोहली डुप्लेसिस होंगे, तो इसीलिए विकेट मिलने के उतनी पॉसिबिलिटी नहीं है, आराम से छोड़ सकते हैं। नूर अहमद चाइनामैन गेंदबाज, और सबसे बड़ी बात कि अगर पिच थोड़ा भी टू पेस्ट हुआ तो इनके विकेट मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं, और अगर ये बैटिंग ट्रैक हुआ तो बैटिंग ट्रैक पे इनको बहुत ज्यादा विकेट नहीं मिलता है, बैटिंग ट्रैक पे आराम से इनको छोड़ सकते हैं। तो सीधे सीधे इनका फंडा ध्यान दीजिएगा, अगर आता है टू पेस ट्रैक है तो ले लीजिए दोनों इनिंग में, ठीक है, और अगर बैटिंग ट्रैक है तो बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे, लेकिन सेकंड इनिंग में रिस्क ले सकते हैं, लेकिन वहां पे भी बहुत ज्यादा विकेट नहीं मिलना चाहिए। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा, ध्यान दीजिएगा। इनका सिलेक्शन टोटली पिच के हिसाब से होता है, अगर इनको टर्न मिलता है तो ये अच्छा खासा टर्न कराते हैं और उस केस में ये खतरनाक हो जाते हैं, और कुछ बल्लेबाज इनको हाथ से पड़ते भी नहीं है, जैसे डुप्लेसिस हैं, तो डुप्लेसिस अगर छह ओवर के बाद टिके रहे तो वो भी एक एक आध विकेट इनको लेने का योगदान दे सकते हैं। फिर आते हैं मोहित शर्मा, अपने कटर्स और स्लोअर वंस के लिए जाने जाते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम इनको फर्स्ट इनिंग में ही विकेट मिलेगा ज्यादा, सेकंड इनिंग में एक आध विकेट ही शायद मिले। उसका रीजन भी मैं बता देता हूं, जो इनकी टीम है ना वो दबाव बना के उतना रख नहीं पा रही है, क्योंकि बैटिंग में उतना ज्यादा इनके शेर चले नहीं है, तो सेकंड बॉलिंग में इनको ज्यादा विकेट मिल नहीं रहा है, वो प्रेशर वाला विकेट मिल नहीं रहा है। फर्स्ट बॉलिंग में डेथ में आएंगे तो वहां विकेट मिलने के चांसेस रहेंगे, तो फर्स्ट बॉलिंग में अच्छे पिक होते हैं, सेकंड बॉलिंग में बहुत अच्छे ऑप्शन नहीं होते हैं। उमेश यादव मोस्ट प्रॉब्ली नहीं खेलेंगे। तो दोस्तों RCB टीम के preview की बात करते हैं तो RCB की टीम का परफॉर्मेंस और भी गया गुजरा है, हालांकि पिछले मैच में जीते हैं तो उम्मीद करेंगे कि पटरी पर रहें, सारे मैचेज भी जीतते हैं तब भी मुश्किल है इनका पहुंचना, ठीक है। तो मतलब पहले से ही बेड़ा गर्क इनका हो चुका है टीम, हालांकि इज्जत के साथ समापन करना चाहेगी, सब मैचेस जीत के सबका गणित बिगाड़ना चाहेगी। टीम न्यूज की बात करें, मैक्सवेल फिर से मैच शायद मिस करेंगे और इनके लिए थोड़ा ज़्यादा अच्छा होगा कि भाई टॉम करन या रिस टॉपली को लेते हैं फर्गूसन की जगह। फर्गूसन का भी स्ट्रगल कर रहे हैं, लेकिन फर्गूसन को इनको पूरा वो देना पड़ेगा यार कि आप जाओ अपना शॉर्ट बॉलें फेंको, उसमें पिटाई हो चलेगा, लेकिन वैसा कुछ टीम कर नहीं रहे। पिछले मैच में दो ही ओवर दिया था। प्रोबेबल इलेवन की बात करें एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में डुप्लेसिस, विराट, जैक्स, फिर रजत पाटीदार, कैमरून ग्रीन, डीके, उसके बाद सुयश प्रभु देसाई है, महिपाल लोमरार, ये लोग ऊपर भी आ सकते हैं डीके के अगर डेथ से पहले विकेट गिर जाता है तो। करण शर्मा, मोहम्मद सिराज, फर्गुसन और यश दयाल। फर्गुसन की जगह टॉपली या कोई भी आ सकता है, उसके लिए मेंटली रेडी रहना है। डेथ की बात करें तो डेथ कौन करेगा, जिस हिसाब से ये करवा रहे हैं यश दयाल और सिराज के ज्यादा चांसेज है। ठीक, एक्सपेक्टेड ओवर्स की बात करें, सिराज चार लगभग करेंगे, फर्गुसन चार, दयाल चार, करण शर्मा तीन से चार, जैक्स जीरो से दो। लेफ्ट हैंडर्स हैं उधर साई सुदर्शन और मिलर, उनके अगेंस्ट जैक्स कुछ ओवर कर सकते हैं, कैमरून ग्रीन तीन से चार। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे है, चलेंगे प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आते हैं फॉफ डुप्लेसिस, बहुत ही टेक्निकल बल्लेबाज और कंसिस्टेंटली स्कोर करते हैं। इस सीजन कुछ मैचेज अच्छे गए हैं, कुछ खराब गए हैं, शुरुआत थोड़ा खराब था लेकिन उसके बाद लय में आए हैं। ओवरऑल एक डिसेंट टाइप के ऑप्शन रहते हैं। हाँ, इस टीम के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा नहीं चल पाते, एक तो राशिद वाला स्ट्रगल है, दूसरा है नूर अहमद के अगेंस्ट भी ये स्ट्रगल करते हैं। चाइना मैन के अगेंस्ट इनका रिकॉर्ड बहुत ही खराब है, तो ये मान के चलिए कि ये बहुत बड़ी बड़ी पारी नहीं खेलेंगे ज़्यादा, मतलब अगर आप देखेंगे तो शायद तीस चालीस जाते जाते विकेट फेंक दें। ठीक है, तो डिसेंट पिक होंगे, लेकिन कैप्टन बनाना इनको रिस्की होगा इस मैच में। वो जो स्ट्रगल है ना नूर अहमद वाला, वो कारगर हो सकता है, ये ध्यान दीजिएगा। हेड टू हेड वेन्यू बहुत अच्छा नहीं है, एक ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे, सेफ पिक, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन के उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे। विराट कोहली बहुत ही शानदार बल्लेबाज, मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छा स्कोर करते हैं, वेन्यू पे बहुत अच्छा स्कोर नहीं है, लेकिन ये वेन्यू जनरली बल्लेबाजों के मुफीद है, तो विराट कोहली बल्लेबाजों का यार स्लो ट्रैक पे भी अच्छा करते हैं, तो बल्लेबाजों वालों पर तो कभी भी अच्छा हो सकता है। मस्ट हैव पिक, कैप्टनसी के सबसे सेफ ऑप्शन, बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। हाँ, थोड़ा सा स्ट्राइक रेट वाला इशू है, स्पिनर्स के अगेंस्ट स्लो हो जाते हैं, लेकिन हमें फैंटेसी पॉइंट से मतलब है। ठीक है, फिर आते हैं विल जैक्स, तगड़े हिटर, लेकिन मैं आपको पहले ही बोल चुका हूं कि जब क्वालिटी स्पिन होती है ना किसी टीम का, तो उसके अगेंस्ट इनके चलने के चांसेस कम रहते हैं। इनका अच्छा फायदा तब उठाया जा सकता है जब इनको टीम ओपन करवाए और जे फ्रेशर मैकगर जैसे ना ये पावर प्ले में फिर तगड़ा हिटिंग करके वहीं पे एक्स्ट्रा एडवांटेज दे देंगे, लेकिन पता नहीं टीम वैसा कर क्यों नहीं रही है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। ये वन डाउन आएंगे ना तो सिंपल सी बात है, स्पिनर्स इनके सामने आएंगे और कई बार अनटिल अनलेस एकदम पाटा ट्रैक ना हो ये स्पिनर्स के अगेंस्ट विकेट फेंकेंगे, लेकिन ये keeping back sorry bowling backup भी देते हैं, इसलिए टीम में अच्छे पिक होंगे और सामने दो क्वालिटी स्पिनर हैं तो ये किसी को विकेट फेंक सकते हैं, इसके लिए ध्यान दीजिएगा। तो बैटिंग से हो सकता है उतना स्कोर ना आए, अनटिल अनलेस बल्लेबाजों के मुफीद एकदम ट्रैक ना हो, एकदम पाटा हो गया तब तो भाई स्पिनर्स का मतलब ही नहीं है, तब हिटिंग कर देंगे, जैसे नरेन को भी उस दिन हिट कर दिया था। ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। ओवरऑल अच्छे पिक होंगे। हाँ, कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना रिस्की है, आ, लेकिन कुछ ओवर बॉलिंग कर सकते हैं, तो एक आध जीएल में रिस्क ले सकते हैं कैप्टन बनाने का। रजत पाटीदार तगड़े हिटर, और मैं आपको पहले ही बोल चुका हूं बैटिंग ट्रैक पे ये बंदा बहुत अच्छा खेलता है और फिर स्पिनर्स को हिट भी करते हैं, हाथों से पढ़ लेते हैं। इनकी मेन प्रॉब्लम जानते हैं क्या है, जब बॉल थोड़ा सा भी फंसती है ना तो ये वो टाइमिंग उतना नहीं कर पाते। टेस्ट मैचेज में भी देखा होगा कि जब थोड़ा सा वेट करना होता है बॉल का तब इनको दिक्कत होता है और इसीलिए टेस्ट मैचेज लगातार फ्लॉप रहे। लेकिन जैसे ही पाटा ट्रैक मिला, देखिए अपने रंग में अब आ चुके हैं। तो पाटा ट्रैक के ये अच्छे प्लेयर हैं और अगर एकदम पाटा ट्रैक हुआ तो ये अच्छे पिक होंगे। अगर आया कि नहीं भाई बॉल थोड़ा फंसेगी तो फिर रजत पाटीदार के फ्लॉप होने के चांसेस ज्यादा रहेंगे, ये ध्यान दीजिएगा, क्योंकि फिर सामने दो क्वालिटी स्पिनर हैं, उनको पढ़ तो लेंगे लेकिन उनको हिट करने में इनको दिक्कत हो सकता है। तो बल्लेबाजों को मददगार पिच है तो आप आराम से इनको कवर कर सकते हैं और पिछले कुछ मैचों में दिखाया भी स्पिनर्स को तगड़ा तगड़ा हिटिंग करके। फिर आते हैं कैमरून ग्रीन, ड्यूअल रोल रहेगा, बल्लेबाजी में हमेशा बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहेगा लेकिन 25-30 की उम्मीद कभी भी कर सकते हैं, प्लस बॉलिंग में एक या दो विकेट मिल सकता है। मस्ट हैव पिक रहेंगे, थोड़ा सा रिस्क लेना चाहें तो कैप्टनसी ऑप्शन किया जा सकता है स्मॉल लीग में, क्योंकि पेसर्स पे टीम ज्यादा भरोसा करेगी तो ये तीन चार ओवर बॉलिंग कर सकते हैं। हेड टू हेड वेन्यू दोनों ही अच्छा है। फिर आते हैं डीके, ये भाई फॉर्म वाइज तो अच्छे पिक रहते हैं लेकिन इनकी टीम जब जब इनकी मजबूरी में बैटिंग ऊपर आ गई है तो तिरपन का स्कोर आया है, तिरासी का आया है, लेकिन जब जब विकेट नहीं गिरा है तो ये भेजते भी नहीं है। पंद्रहवें ओवर में भी नहीं भेज रहे हैं, सोलहवें सत्रहवें में भेज रहे हैं। अब आके बंदा यार सोलहवें सत्रहवें में कितना बनाएगा, पिछले मैच में भी कुछ खास नहीं कर पाया, उससे पहले जिता सकते थे लेकिन तब भी लेट भेजा, तो टीम पता नहीं क्या इनके साथ कर रही है। लेकिन इस मैच में थोड़ा सा एवरेज पिक, रीजन राशिद खान वाला स्ट्रगल जो है, और मिडिल ओवर में तो मुझे नहीं लगता भेजने वाले, क्योंकि वहां पर नूर अहमद है और चाइना मैन भी ये बहुत अच्छे से नहीं पढ़ पाते, ठीक है, तो इसीलिए मोस्टली डेथ में ही आएंगे। तो सेफ वाले पिक कीपर में थोड़ा सा सहा इस मैच में ज्यादा हो जाते हैं। हेड टू हेड देखिए कुछ खास नहीं दिखाई देगा, वो राशिद वाला स्ट्रगल बहुत तगड़ा चलता है। सुयश प्रभुदेसाई कुछ खास बैटिंग नहीं आएगी, आराम से छोड़ सकते हैं। लोमरार का भी सेम वही हाल रहता है। करण शर्मा ठीक ठाक गेंदबाज हैं, हालांकि बहुत अच्छी गेंदबाजी उस लय में इन्होंने नहीं किया हुआ है, लेकिन अगर टू पेस वाला ट्रैक हुआ तो एक अच्छे पिक हो सकते हैं आपके लिए, ठीक है। लेकिन ओवर कभी भी कट जाते हैं और बहुत भरो, भरोसा टीम उतना नहीं करती है, तो थोड़ा सा एवरेज पिक रहेंगे, केवल ट्राई कीजिए टू पेस ट्रैक पे, वो भी सेकंड बॉलिंग में, ठीक है। फिर आते हैं मोहम्मद सिराज, जो कि अच्छे गेंदबाज हैं लेकिन उस हिसाब से गेंदबाजी नहीं किया है और बहुत ज़्यादा विकेट टेकिंग नेचर के ये गेंदबाज रहते भी नहीं है, बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे, लेकिन फर्स्ट बॉलिंग में आप ट्राई कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर डेथ में आएंगे और उसके अलावा ये शुरुआती ओवर्स में साहा के अगेंस्ट भी विकेट लेकर जा सकते हैं, तो फर्स्ट बॉलिंग में ज्यादा अच्छे पिक रहेंगे, सेकंड बॉलिंग में थोड़ा सा एवरेज पिक, क्योंकि वहां पर रन बचाने में बहुत ज्यादा विकेट मिल नहीं पाता। फिर आते हैं लॉकी फर्ग्यूसन, विकेट टेकर हैं यार, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, इनके ओवर्स कट रहे हैं, पिछले मैच में दो ही ओवर मिला था और मोस्ट प्रॉब्ली अगर ये खेले भी ना तो मिडिल ओवर्स में ही गेंदबाजी करेंगे और मिडिल ओवर्स में बहुत ज्यादा विकेट हालिया दिनों में गिर नहीं रहा है, ठीक है, तो बहुत अच्छे पिक नहीं रहेंगे, आराम से छोड़ सकते हैं, लेकिन एक आध जीएल में रिस्क ले लीजिएगा, क्यों, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है और अपने फॉर्म में आए, लगातार शॉर्ट बॉल अगर बॉडी लाइन टारगेट करने लगे तो रह रह के अच्छा खासा विकेट मिलता है, तो सेकंड सॉरी जीएल में इनको एक आध टीम में जरूर ट्राई करना है। फिर आते हैं यश दयाल, इन पे टीम ज्यादा विश्वास कर रही है, इनकी पिटाई भी हो रही है तो डेथ आ रहे हैं, ये ध्यान दीजिएगा। और आज के मैच में अगर आप देखेंगे तो यश दयाल सॉरी RCB की टीम थोड़ा ज्यादा फेवरेट है, ये कटर्स का भी उपयोग कर ले रहे हैं, प्लस शॉर्ट बॉलें भी करते हैं, तो विकेट मिलने के चांसेस एक या दो इनके रहेंगे, चाहे फर्स्ट बॉलिंग हो चाहे सेकंड बॉलिंग हो। फर्स्ट बॉलिंग में मस्ट हैव पिक हो जा रहे हैं क्योंकि डेथ आएंगे, ये कंफर्म है। सेकंड बॉलिंग में भी आप रिस्क ले सकते हैं क्योंकि अगर मैच लास्ट में गया और लास्ट में हिटिंग की जरूरत है तो वहां भी अच्छा खासा विकेट लेके जा सकते हैं। तो जिस हिसाब से टीम इन पे भरोसा कर रही है उस हिसाब से ये दोनों इनिंग में ठीक ठाक ऑप्शन, फर्स्ट बॉलिंग में जरूर कवर कर लीजिएगा, नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई नहीं खेलेगा। तो दोस्तों मैचअप की बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं साहा की। तो सिराज भैया के अगेंस्ट भयंकर स्ट्रगल करते हैं, थोड़ा मूव हुआ तो साहा को प्रॉब्लम होती है, ठीक है, और ये कभी भी किसी को विकेट फेंक सकते हैं। साहा वाला मैचअप सफल हो सकता है। फिर आते हैं शुभमन गिल, अगर हम इनका बात करें तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा बाउंस वाले गेंदबाज अगर देखेंगे तो उनके अगेंस्ट मिलेगा आपको एक जोसेफ है, जोसेफ मोस्ट प्रॉब्ली नहीं खेलेंगे। दूसरा फर्गूसन को भी विकेट फेंक सकते हैं, जब एक्स्ट्रा पेस के साथ कोई फेंकता है ना तो इनको दिक्कत होती है थोड़ा सा। फिर आते हैं साई सुदर्शन, इनका मैचअप जल्दी खराब नहीं दिखाई देगा आपको। डेविड मिलर की बात करते हैं, ये भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा पेस पे इनको प्रॉब्लम होती है, फर्ग्यूसन के अगेंस्ट थोड़ा दिक्कत है, सिराज के अगेंस्ट भी फंसे हैं लेकिन बेसिकली डेथ में गए होंगे या तो मूवमेंट रहा होगा, वो ज़्यादा यहाँ पे मिलेगा नहीं, तो ये मैचअप शायद उतना सफल ना हो, डेथ में हो सकता है विकेट दे दें, वो अलग बात है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, राहुल तेवतिया ज़्यादा ध्यान देने वाला मैचअप नहीं है। डीके राशिद खान तीन बार आउट कर चुके हैं इकतीस रन बनाने में, और मैं श्योर हूँ राशिद खान के ओवर रोक के रखेगी टीम इनके लिए। विराट कोहली की बात करें, राशिद खान के अगेंस्ट स्ट्रगल तो करते हैं लेकिन बंदा ऐसा है कि ईगो वाला है, विकेट नहीं देता है जल्दी, दो बार आउट हुए, रन भी बना दिया है ठीक ठाक। उसके अलावा तीन बार उमेश ने आउट किया लेकिन जम के रन बढ़े हैं। फॉफ डुप्लेसिस की बात करें, राशिद खान के अगेंस्ट तीन बार आउट हैं काफ़ी कम स्कोर पे, और अगर ये लोग पावर प्ले में ही लेते आए ना राशिद खान और नूर अहमद को, तो शायद फॉफ डुप्लेसिस ज़्यादा चले भी ना, लेकिन अगर नहीं आते हैं, लेट आते हैं, तो फिर फॉफ डुप्लेसिस आराम से तीस बीस बना सकते हैं। मोहित शर्मा के अगेंस्ट भी थोड़ा सा स्ट्रगल है, नूर अहमद के अगेंस्ट भी बहुत ज़्यादा स्ट्रगल है, ठीक है। रजत पाटीदार ज़्यादा अभी कोई खेला नहीं है उतना, राशिद के अगेंस्ट बारह रन बनाए आठ बॉलों पे। आगे चलते हैं, लोमरार ज़्यादा नहीं खेला हुआ है, Will Jacks एक बार आउट है राशिद खान के अगेंस्ट, और मैं श्योर हूँ इनको उन दोनों स्पिनर में से कोई एक आउट करेगा। कैमरून ग्रीन की बात करें, एक बार नूर अहमद ने इनको आउट किया। साहा की बात करते हैं, left arm orthodox extra pace leg spinner इनकी कमजोरी है, वैसे ये पावर प्ले में ही मोस्टली विकेट फेंकते हैं। शुभमन गिल एक्स्ट्रा पेस इनकी प्रॉब्लम है। आगे चलते हैं, साई सुदर्शन प्रॉब्लम आपको कहीं नहीं दिखेगा, सबके अगेंस्ट अच्छा रिकॉर्ड है। डेविड मिलर की बात करें तो चाइना मैन के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, लेकिन RCB में कोई चाइना मैन नहीं है तो उसकी हम बात नहीं करेंगे। एक्स्ट्रा पेस दोनों लेफ्ट आर्म राइट आर्म दोनों के अगेंस्ट थोड़ा स्ट्रगल रहा है। Rahul Tewatia left arm orthodox और एक्स्ट्रा पेस के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं। शाहरुख खान मीडियम पेस और लेग स्पिनर्स के अगेंस्ट ये किसी को भी विकेट फेंक सकते हैं। अब बात करते हैं कौन किस बॉलिंग स्टाइल के अगेंस्ट स्ट्रगल करता है। डीके की बात करें, लेग स्पिन तेईस का एवरेज, चाइना मैन अट्ठारह के एवरेज, और चाइना मैन को ये पढ़ भी नहीं पाते, तो क्या पता भाई उनके भी नूर के भी ओवर बचा के रखा जाए। विराट कोहली थोड़ा सा leg spin sorry left arm medium pacers के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, स्पिनर्स के अगेंस्ट हिटिंग में स्ट्रगल करते हैं, लेकिन आराम से खेलना हो तो ये नहीं है कि पढ़ नहीं पाते, क्योंकि इनके पास स्लॉग स्वीप स्वीप शॉट ये सब नहीं है, इसीलिए उतना स्ट्राइक रेट नहीं रहता। डुप्लेसिस चाइना मैन बहुत भयंकर मैचअप खराब है, छह बार आउट हो चुके हैं, और लेग स्पिनर्स के अगेंस्ट अच्छा वैसे खेला है, लेकिन राशिद खान के अगेंस्ट इनका रिकॉर्ड खराब रहता है। एक्स्ट्रा पेस ऑफ ब्रेक के अगेंस्ट भी थोड़ा स्ट्रगल है। Rajat Patidar left arm medium pace और राइट आर्म एक्स्ट्रा पेस के अगेंस्ट इनका स्ट्रगल है। Will Jacks leg spinners के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं। इनफैक्ट आप तीनों स्पिनर देखिए, अगर आप देखेंगे ठीक से ऑर्थोडॉक्स के अगेंस्ट अट्ठाईस दशमलव आठ, ऑफ ब्रेक के अगेंस्ट अट्ठाईस दशमलव तीन, मतलब छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस यही एवरेज है। और तीनों टाइप के स्पिनर्स पे ये विकेट कई बार फेंकते हैं। फिर आते हैं Cameron Green, extra pace, medium pace, off break इनकी कमजोरी है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट मैचअप्स और पूरा प्लेयर वाइज एनालिसिस, जिसके हिसाब से खुद की टीम बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो दोस्तों Dream11 team की बात कर लेते हैं। विकेट कीपर में साहा के साथ ही मैं जा रहा हूँ, रीजन मैं बता चुका हूँ। बैटिंग सेक्शन में डुप्लेसिस को मैं कवर कर रहा हूँ, हालांकि अगर थोड़ा ज़्यादा टू पेस ट्रैक हो ना तो छोड़ सकते हैं, वैसे ट्रैक पे चलने के चांसेस इनके कम हो जाते हैं। Virat Kohli must have pick, Gill must have pick, Sai Sudharsan must have pick, Miller अगर बल्लेबाजों को एडवांटेज है, एक्स्ट्रा एडवांटेज, आराम से कवर कीजिए इनको। रजत पाटीदार बैटिंग फ्रेंडली पे अच्छा करेंगे, अगर टू पेस हुआ तो फिर फ्लॉप होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। नीचे और कोई उतना अच्छा ऑप्शन नहीं है। ऑलराउंडर में ग्रीन जैक्स दोनों को मैंने लिया हुआ है। उमर जाई को मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, रीजन मैं बता चुका हूँ, और अगर आएगा कि थोड़ा मूवमेंट है तो आप ट्राई कर सकते हैं। ये डिसेंट ऑप्शन रहेंगे, अगर एक आध विकेट मिल गया तो ठीक ठाक पॉइंट देके जा सकते हैं। नीचे और कोई उतना अच्छा ऑप्शन नहीं है। बॉलिंग सेक्शन में आ, मैंने राशिद को लिया है जो कि मस्ट have pick है। फर्ग्यूसन थोड़ा सा एवरेज पिक फॉर्म के हिसाब से, नहीं तो ये विकेट टेकर हैं, जीएल में ट्राई कर लीजिएगा। मोहित शर्मा फर्स्ट बॉलिंग आया मस्ट have pick, या तो फिर टू पेस ट्रैक है तब अच्छे पिक। यश दयाल ये दोनों इनिंग में ठीक ठाक ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं क्योंकि विकेट इनके मिलने के चांसेज रहेंगे, तो मैं इन पर रिस्क लूंगा, खासकर फर्स्ट बॉलिंग में जरूर लूंगा। सिराज फर्स्ट बॉलिंग में एक ठीक ठाक ऑप्शन हो सकते हैं। नूर अहमद केवल और केवल जब आएगा कि टू पेस टाइप का ट्रैक है, ठीक है, आ, नहीं तो एक आध विकेट ही इनको मिलते हुए दिखाई देगा। हाँ, सेकंड बॉलिंग में रिस्क लिया जा सकता है और कोई उतना अच्छा ऑप्शन यहाँ पे होगा नहीं। तो दोस्तों ये थी मेरी टीम। कैप्टन की बात करें, कैप्टन मैंने किया है कोहली को, वीसी मैंने किया है शुभमन गिल को, ठीक है। और उसके अलावा कैप्टनसी के ऑप्शन अगर देखें तो ग्रीन और जैक्स में रिस्क लिया जा सकता है। राशिद खान अगर टू पेस ट्रैक हुआ या सेकंड बॉलिंग है तो आप कैप्टन कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मेरे सीवीसी ये है। तो दोस्तों इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। नीचे पिन कमेंट में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उससे भी जुड़ जाइएगा, फाइनल अपडेट वहीं पे मिलेगा। और MyMaster11 पर साइन अप कर लीजिएगा अगर फैंटेसी में आपको प्रॉफिट में रहना है तो ढेर सारे वहाँ पे ऑफर्स रहते हैं, तो उसका यूज कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।